हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sunil Adhikari. आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर होने वाला है। bsc Biotechnology में अगर आप कैरियर बनाना चाहते हैं या फिर बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोर्सेज करने जा रहे हैं, आज का वीडियो गेम चेंजर हो सकता है आपके लिए। अच्छा, यहां पर बीएससी बायोटेक लिखा हुआ है, थंबनेल में भी आपको मिला है, लेकिन इफ इन केस आप बीटेक इन बायोटेक भी करते हैं, आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि बेसिकली बात करने वाले हैं बायोटेक्नोलॉजी में कैरियर क्यों बनाएं, कुछ फायदे हैं या नहीं हैं, अगर हैं तो वो कौन से फायदे हैं, कहां जॉब करेंगे, कहां जॉब मिलेगी, कितनी दिक्कत आएगी जॉब फाइंड करने में, अगर जॉब मिल जाती है तो सैलरी पैकेज क्या रहेगा, फ्यूचर ग्रोथ हमारे क्या चांसेस हैं। तो जितना भी जितना भी कंफ्यूजन है वो क्लियरिटी में चेंज हो जाएगा इस वीडियो के खत्म होते होते। तो without wasting any of your time let's start the video. सबसे पहले जो हमारा बेनिफिट है, इंट्रोडक्शन हम बिल्कुल फंडामेंटल लेवल से स्टार्ट करूंगा, फिर हम पहुंचेंगे एडवांस लेवल पे, तो मेरे साथ इस सफर पे बने रहिएगा। चलिए, सबसे पहला पॉइंट है biotechnology is one of the most important branches of biology that developed product and technologies that improve our lives and overall health of the planet. सबसे पहले तो देखो, अगर आप इलेवन ट्वेल्थ में है ना, तो 90% ऑफ द बच्चे बायोटेक्नोलॉजी का मतलब ही नहीं जानते हैं। इवन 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 जो बच्चे फर्स्ट ईयर में भी आ गए हैं ना, वो भी इन मतलब बीटेक इन बायोटेक्नोलॉजी कर रहे हो, बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी कर रहे हो, लेकिन एक्चुअल में इसका अच्छे से मीनिंग नहीं पता है और ये नहीं पता है कि ये कोर्स करने के बाद हम क्या करेंगे। अगर मैं सही हूं, सही हूं, हो सकता है ये आपको थोड़ा सा दुख तकलीफ दे, लेकिन प्लीज मुझे बताइए अगर मैं सही हूं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में 100% करेक्ट या 100% जरूर लिख के मुझे बताइएगा, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट फील्ड है जहां पर बायो और टेक दोनों फील्ड का एमेलगमेशन है, राइट, मिक्सचर है दोनों फील्ड का। तो यहां पर मेन मकसद क्या है? मेन मकसद है कुछ ऐसा डेवलप करना, कुछ ऐसा प्रिपेयर करना, कुछ ऐसी चीजों की रिसर्च करना जिसके थ्रू हम जो ह्यूमन बीइंग है उनकी लाइफ और हेल्थ इंप्रूव हो सके। रिसेंट में ही एग्जांपल है कोविड का। कोविड में वैक्सीन बनाते वक्त जितनी ज्यादा मदद बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने करी है, उतनी मदद किसी भी और मेडिकल फील्ड के रिसर्चर्स वगैरह ने नहीं की, राइट। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है बायोटेक्नोलॉजिस्ट का रिसर्च में, ऐसे प्रोडक्ट बनाने में, क्योंकि आप ऐसे रेयर मिक्सचर हो जिनको टेक की भी समझ है और मेडिकल फील्ड की भी समझ है, इसलिए ये कोर्स इतना ज्यादा पॉपुलर हो रहा है कि ये आपको टेक की समझ दे रहा है जो आपको रेलेवेंट रखेगी 10 से 20 सालों में आगे आने वाले, क्योंकि सब कुछ एआई बेस्ड होने वाला है।
प्लस आपको जो आपका कोर है, जो आपका मेडिकल प्रोफेशन वाले हैं, क्योंकि ये बहुत सारे बच्चे नीट एस्पिरेंट करते हैं जिनका इफ इन केस एमबीबीएस नहीं हुआ या नीट में इतने अच्छे मार्क्स नहीं थे, बीएससी इन बायोटेक कर रहे हैं, तो आपका कहीं ना कहीं फर्स्ट लव आपका मेडिकल ही है। उसके साथ अगर टेक्नोलॉजी जुड़ जाता है तो वो डेडली कॉम्बिनेशन बन जाएगा जो कि आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही अच्छा है। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट में बहुत कुछ हमने समझा दिया है। Second point, it also offer student the opportunity to gain experience in areas. देखिए, आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पढ़ते हैं, आप बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं और बायो इन्फॉर्मेटिक्स पढ़ रहे हैं, तो ये बहुत ही रेयर कॉम्बिनेशन है जो कि और किसी भी कोर्सेज में आपको नहीं मिल पाता है। It provide student comprehensive knowledge of life science as well as the skills to apply this knowledge in the biotech industry. ये आपको लाइफ स्किल या लाइफ साइंस के बारे में समझाती है कि एक्चुअल में ह्यूमन बीइंग की बॉडी को किस चीज की रिक्वायरमेंट है जिससे उनका सर्वाइवल या उनका जो हेल्थ है, ओवरऑल हेल्थ लंबे समय तक इंप्रूव हो पाए, या फिर कुछ ऐसे प्रोडक्ट डेवलप करने हैं जिनकी शेल्फ लाइफ ज्यादा हो और जब ह्यूमन बीइंग उसको कंज्यूम करे तो वो अच्छा फील करे, बेटर फील करे, राइट। चलिए, biotechnology has an application in various field. देखिए, बायोटेक्नोलॉजी सिर्फ हेल्थ केयर में ही नहीं, फार्मास्यूटिकल्स में, एग्रीकल्चर सेक्टर में आप अपना कैरियर बना सकते हैं, रिसाइकलिंग, फूड प्रोसेसिंग और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में भी बहुत ही ज्यादा रोल है बायोटेक्नोलॉजी का। The lack of successful treatment for several diseases makes biotechnology an important area for disease prevention and cure. जैसे मैंने कोविड का एग्जांपल दिया, सब परेशान थे कि इसका क्या इफेक्टिव क्योर होगा, क्या ट्रीटमेंट होगा, तो वहां पर बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने बहुत ज्यादा मदद करी। कुछ ऐसे प्रॉब्लम है, बीमारियां हैं जिनको अभी तक आ, आ, लोग सॉल्यूशन नहीं फाइंड आउट कर पाए, डॉक्टर्स सॉल्यूशन नहीं फाइंड आउट कर पाए, उस केसेस में बायोटेक्नोलॉजिस्ट की रिसर्च, उनका फील्ड वर्क, उनका एक्सपीरियंस, उनकी इन दो स्पेसिफिक फील्ड की नॉलेज, बायो की और टेक की, बहुत ज्यादा मदद करती है life changing equipment, medicine, food और प्रोडक्ट को बनाने में। There is a constant demand to develop pharmaceutical formulation using. अच्छा देखिए, आज के टाइम में ना बहुत ज्यादा डिमांड है कुछ ऐसा बनाने की जहां पर कन्वेंशनल मेडिकल मेथड तो इन्वॉल्व हुई, जैसे कि आयुर्वेदा है, मेडिसिन प्लांट्स है, सिद्धा मेडिसिन है, उसके साथ साथ कहीं ना कहीं ऐसी चीज जो कि टेक्नोलॉजी फ्रेंडली हो, टेक्नोलॉजी फ्रेंडली हो, जिसको इजीली हम कंज्यूम कर सकें, इजीली हम ऑपरेट कर सकें, इजीली हम यूज कर सकें, उसका लाइफ स्पैन ज्यादा हो। तो उस केस में उसकी वजह से, इन सारी चीजों की वजह से बायोटेक्नोलॉजी फील्ड की रिक्वायरमेंट या बायोटेक्नोलॉजिस्ट की रिक्वायरमेंट काफी ज्यादा बढ़ गई है। क्योंकि देखिए, कोविड के समय में भी ना आ, बहुत लोगों का विश्वास बढ़ गया था आयुर्वेदा की तरफ, राइट। और कहीं ना कहीं हमने भी स्टार्ट कर दिया था वो आयुर्वेदा प्रैक्टिस करना, आयुर्वेदिक मेडिसिन, हर्ब्स वगैरह को ट्राई करना, तो कहीं ना कहीं लोगों का अभी भी रुझान है उस तरफ। तो आपको वो सारी चीज़ों की नॉलेज भी मिल रही है, प्लस आप कहीं ना कहीं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और ट्रेंड्स भी स्टडी कर रहे हैं, तो इसलिए आपकी इतनी रिक्वायरमेंट है मार्केट में। Career as a biotechnologist require continuous research in different field. The candidate who are About research can opt for this course. अगर आप देखिए ऑब्वियसली चॉइस है यार, ये कटिंग एज टेक्नोलॉजी है। अगर आप इसमें कम्पीट नहीं करेंगे, इसमें स्टडी नहीं करेंगे, अपडेटेड नहीं रहेंगे, आ, तो इतना यूजफुल आपके लिए फील्ड होगा नहीं। फिर आपको जॉब सर्च करनी पड़ेगी रदर देन कंपनीज आपके पास आए। The student who are enthusiastic to develop drug and vaccines can pursue this course. जैसे मैंने आपको बता दिया परफेक्ट एग्जांपल देके कोविड का कि ड्रग और वैक्सीन वगैरह बनाने में अगर आप इंडिया की, वर्ल्ड की मदद करना चाहते हैं तो you can become a biotechnologist. The average annually salary, the average annual salary of a biotechnologist graduate is somewhere around तीन लाख से लेकर आठ लाख। यहाँ पर तीस लाख और अस्सी लाख नहीं लिखा है, हम हवा में बातें नहीं करेंगे, जो फैक्ट है इंडिया में रहकर हम इंडिया, क्योंकि ये सब आपकी कोई डीयू के टॉप कॉलेजेस से हम नहीं पढ़ रहे हैं या इंडिया के टॉप कॉलेजेस से हम नहीं पढ़ पाते हैं, तो हो सकता है हम किसी लोकल कॉलेज से कर रहे हैं, हो सकता है हम किसी टायर सेकंड कॉलेज से कर रहे हैं, टायर थर्ड कॉलेज से कर रहे हैं। तो उस केस में एवरेज जो सैलरी पैकेज रहता है under graduate BSc in biotech का, वो अलग बात है कि आपने बीटेक इन बायोटेक करी है जिसकी और ज़्यादा डिमांड है, बीएससी से भी ज़्यादा पॉपुलर है, या फिर आपने एमएससी कर रखी है अपनी बायोटेक में, या फिर एमटेक कर रखा है बायोटेक में, या फिर कोई मास्टर्स इन बायोटेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेज कर रखे हैं। अभी कोर्सेज के ऊपर आएंगे हम, ठीक है। तो समवेयर अराउंड तीन लाख से लेकर आठ लाख आपका मिनिमम सैलरी हो सकती है। दस लाख से ज़्यादा जा जाएगी, दस लाख से ज़्यादा चली जाएगी तीन से पाँच साल के एक्सपीरियंस के बाद। तो उसके लिए हार्डवर्क, मेहनत और थोड़ा सा नाम बनाना पड़ेगा आपको अपना फील्ड में, ठीक है। चलिए अब कैरियर ऑप्शंस के बारे में बात कर लेते हैं, ये भी बात करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आप बीएससी इन बायोटेक कर कर या फिर बीटेक इन बायोटेक, ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर कोर्सेज हैं। इन दोनों में से ही कोई ना कोई आप कोर्सेज करेंगे, इसके लिए मैं परफेक्ट हूं या इसके लिए मैं श्योरिटी हूं, ठीक है। आप इन दो कोर्सेज को करने के बाद एमबीए कर सकते हैं बायोटेक में, आप पीजी डिप्लोमा कर सकते हैं मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में, आप पीजी डिप्लोमा बायो इन्फॉर्मेटिक्स, बहुत ही ज्यादा पॉपुलर ये टर्म हो रही है, पेशेंट्स की, पेशेंट्स की नहीं, पेशेंट की पूरी हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी का ध्यान रखते हैं आप। बायो इन्फॉर्मेटिक्स, इसमें कैलकुलेशन, मैथमेटिक्स भी इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो आप पूरी हेरिडिटरी, पूरी उसकी जितनी भी डिजीज हुई है उसका सब डाटा सब कुछ करना, ताकि जब हम उसको टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पूरा आपको हिस्ट्री सामने आ जाती है पेशेंट की, यार इसको पास्ट में ये ये चीज़ें हुई है, अब हम क्या-क्या चीज़ें इसको प्रोवाइड करा सकते हैं जिससे इसकी हेल्थ और ओवर हेल्थ इंप्रूव हो सके। लाइफ साइंस में पीजी डिप्लोमा कर सकते हैं, पीजीडीएम कर सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी में, एमएससी बायोटेक कर सकते हैं, एमएससी माइक्रोबायोलॉजी कर सकते हैं, मास्टर इन पब्लिक हेल्थ जैसे कोर्सेज कर सकते हैं, एमएससी कर सकते हैं बायो इन्फॉर्मेटिक्स में, ठीक है। अप्लाइड बायोलॉजी में कर लीजिए एमएससी, वायरोलॉजी में कर लीजिए, बायो इन्फॉर्मेटिक्स का मैंने नाम बता दिया है आपको, फॉरेंसिक, फॉरेंसिक साइंस से कर सकते हैं, फार्माकोलॉजी से आप कर सकते हैं। तो देखिए ऑप्शन ही ऑप्शन है। आप मुझे ये नहीं कह सकते कि सर आप समझ में नहीं आ रहा हम क्या करें। अगर आपको बायोटेक से रिलेट कर कर ही कैरियर बनाना है फार्मास्यूटिकल्स कंपनी में, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में वर्क करना है, हॉस्पिटल इंडस्ट्री में वर्क करना है, तो ये सारे कोर्सेज में से कोई भी एक कोर्सेज कर लीजिए, सबकी बहुत अच्छी डिमांड है। और एक टाइम बाद तो आपको मास्टर डिग्री लेनी ही पड़ती है अपने प्रोफेशन में थोड़ा सा इंक्रीमेंट मिलने के लिए, प्रमोशन मिलने के लिए, हाई सैलरी मिलने के लिए you need a masters degree after graduation, right. Leading recruiters, sir कहाँ पर जॉब करते हैं? रिसर्च फर्म में करिए, हॉस्पिटल्स में करिए, एनिमल हस्बेंड्री फर्म्स होती है, फार्मास्यूटिकल कंपनी है, लेबोरेटरीज हैं, फूड प्रोडक्शन फर्म्स हैं, इकोलॉजी फर्म्स हैं, क्लिनिकल रिसर्च फर्म्स हैं, फर्टिलाइजर मैन्युफैक्चरर्स हैं। तो देखिए बहुत एन नंबर ऑफ आपके पास ऑक्यूपेशंस अवेलेबल हैं जिनमें आप ट्राई कर सकते हैं। कंसल्टेशन, बायोटेक्नोलॉजिस्ट बनकर एज अ कंसल्टेंट भी आप वर्क कर सकते हैं। केमिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में as a teacher, lecturer, professor आप बन सकते हैं, बायोटेक्नोलॉजी पढ़ा सकते हैं, एम्पल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जॉब, अच्छा प्रोफाइल क्या रहेगी sir? Lab technician, microbiologist, epidemiologist, safety specialist, research associate, biostatistician, epidemiologist, food safety officer, lecturer या professor, research fellow, clinical research associate, biochemist, biomedical engineer, medical scientist और फूड साइंटिस्ट जैसी प्रोफाइल में आप वर्क कर सकते हो। तो ये काफी शानदार प्रोफाइल है। और मैं जैसे बता रहा था, तीन से पांच साल के एक्सपीरियंस के बाद आप टेन लाख के अबाउ इजीली अर्न कर सकते हो अगर आप अच्छी कंपनी में रहते हो। लर्निंग अपना, देखिए ये लर्निंग वाली फील्ड है, ये अपडेटेड रहने वाली फील्ड है, खुद को अपडेटेड रखने वाली फील्ड है। You never be in a position to say कि यार आई आई हैव इट, मतलब मैंने कर लिया, मैंने सब कुछ नॉलेज गेन कर ली, ये वो फील्ड नहीं है, राइट। ये वो आप कोई जनरल फिजिशियन नहीं बन रहे हो कि यार सब कुछ मैंने सीख लिया, नहीं नहीं नहीं, उस ये सोच के गलती मत करिएगा, राइट। तो अगर आप में कहीं ना कहीं वो जील है, वो एंथुजियाज्म है, वो लर्निंग एटीट्यूड है और कहीं ना कहीं ये फील्ड आपको अट्रैक्ट करती है, तो प्लीज़ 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 कहीं ना कहीं इसमें सोचिएगा, सोच विस्तार, सोच विचार ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है। अच्छा सर, आप इतनी तारीफ क्यों कर रहे हैं, क्या आपके कोई कोर्सेज हैं? नहीं, मैं जो फैक्ट है, जो देखिए सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूं कि नेगेटिव कौन बोलेगा बायोटेक्नोलॉजिस्ट के बारे में या बीएससी बायोटेक के बारे में। वो बंदा जिसका एक तो इस फील्ड में इंटरेस्ट नहीं है और सिर्फ ऐसे वीडियोस या ऐसे टीचर्स या ऐसे कंसल्टेंट के बेसिस पे आया है जिन्होंने उसको इतना मोटिवेट कर दिया कि उसका इंटरेस्ट भी नहीं था तब भी उसने ये कोर्स कर लिया। देखिए सबसे फॉरमोस्ट चीज़ है आपका इंटरेस्ट और आपकी स्ट्रेंथ इस फील्ड में होनी ज़रूरी है। अगर सिर्फ आप पैसे देख के आए हैं, स्कोप और ट्रेंड देख के आए हैं, तो आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। ये कोर्स नहीं, किसी भी कोर्स में। और बहुत आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, मतलब यार बहुत सारे, मतलब सिक्सटी परसेंट बच्चे हैं, एज अ मैं काउंसलर बता सकता हूं, क्योंकि ऑलमोस्ट डेली मेरा कहीं ना कहीं बच्चों के साथ काउंसलिंग रहती है। सिक्सटी परसेंट बच्चे आप में से ऐसे कोर्सेज में अभी एनरोल कर चुके हैं खुद को जहां पर आपका इंटरेस्ट नहीं है, या तो किसी रिलेटिव ने बताया था, या फैमिली प्रेशर था, फ्रेंड के देखा देखी कर रहे हैं, या कहीं ना कहीं किसी यूट्यूब वीडियो में आप मोटिवेट हो गए और आपने बिना सोचे समझे उस कोर्स में एनरोल कर लिया। यस और नो प्लीज मुझे बताइएगा कमेंट करके अगर मैं सही हूं या नहीं हूं, क्योंकि मेरा अभी सेवन इयर्स का नियर अबाउट एक्सपीरियंस है बच्चों को गाइड करने का, उनको सही गाइडेंस प्रोवाइड कराने का, ठीक है। तो देखिए, ऐसे बच्चे आके कमेंट करते हैं किसी भी वीडियोस के नीचे नेगेटिव कि यार इस फील्ड में कुछ नहीं है, मैंने भी करा है, जॉब नहीं मिलती है, पाँच हज़ार की जॉब मिलेगी, दस हज़ार की जॉब मिलेगी, फ्यूचर नहीं है। ऐसे बच्चे, जब आप वो फील्ड को परस्यू करोगे जिस फील्ड के लिए आप बने नहीं हो, तो आप खुद को तो डीमोटिवेट रखोगे, पूरी दुनिया को भी नेगेटिव ही बोलोगे, ठीक है। अगर किसी किसी बच्चे ने अच्छे जगह से इस फील्ड को करा है, इस कोर्स को करा है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी या गारंटी देता हूं वो कभी भी इस फील्ड के बारे में, इस प्रोफेशन के बारे में नेगेटिव नहीं बोलेगा। मैंने बता दिया आपको नेगेटिव कौन बोलेगा, जिसने अपने लोकल थर्ड ग्रेड कॉलेज से, जहां पर ना तो टीचर आते हैं ना एनवायरनमेंट अच्छा है, सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए वो अगर कॉलेज जा रहा है जहां पर अटेंडेंस भी कंपलसरी नहीं है, तो कैसे, मतलब कैसे वो कॉलेज आपको जॉब प्रोवाइड कराएगा, कैसे आपको जॉब मिलेगी जब तक आप स्किलफुल नहीं रहेंगे। इसलिए अच्छे कॉलेजेस अगर आप चुनते हैं तो वहां पर एनवायरनमेंट मिलता है, it's one of the most important चीज यार। फैकल्टी मिलती है जो कि आपको राइट गाइडेंस प्रोवाइड कराती है, राइट। वो बच्चे मिलते हैं, वो पीयर्स मिलते हैं आपको, वो वो आपको फ्रेंड सर्कल डेवलप होता है जो कि कमिटेड हैं, जो लाइफ में सीरियस हैं, जो लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, प्रोफेशनल बनना चाहते हैं, तब जाकर कुछ लाइफ में हो पाता है। I hope ये बातें हर्ट नहीं कर रही हो। और देखिए, ऑनेस्ट होना, ये कड़वी बातें सुनना पार्ट ऑफ अ लाइफ बना लीजिए यार, क्योंकि यहां पर ऑनलाइन दुनिया में, सोशल मीडिया की दुनिया में आपको सिर्फ अननेसेसरी मोटिवेट करा जा रहा है, अननेसेसरी मोटिवेट करा जा रहा है, चाहे वो फील्ड आपके लिए हो या नहीं हो, सिर्फ कोर्सेज को बेचने के लिए, या फिर कहीं ना कहीं आपको कहीं ना कहीं डराया जा रहा है कि अगर ये नहीं करा, फियर ऑफ मिसिंग आउट जिसको बोलते हैं फोमो हम साइकोलॉजी की टर्म में या काउंसलिंग की टर्म में, तो वो चीज़ों से आपको कहीं ना कहीं इंस्पायर करा जा रहा है, कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट करा जा रहा है। तो आपको कहीं ना कहीं अपना एक ओपिनियन रखना पड़ेगा, अपना एक स्टांस जिसको बोलते हैं वो रखना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा, और भी वीडियोस देखिए, और भी रिसर्च करिए, फिर जाकर कहीं आ, किसी भी कोर्सेज में एनरोल करने की सोचिए। उम्मीद कर रहा हूँ मेरा ये टेक इस कोर्स को लेकर आपको पसंद आया होगा। इफ इन केस कोई भी डाउट रहता है, कोई भी क्वेश्चन रहते हैं, आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो नहीं कर रहे हो तो हो सकता है आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। मेरी प्रोफाइल नीचे आप डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं, नहीं तो Sunil Adhikari मेरा नाम डालेंगे Instagram पे तो आपको वहां पर मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। ट्वेल्व थाउजेंड के नियर अबाउट बच्चे मेरे साथ अभी तक वहां पर जुड़े हुए हैं। रोज वहां पर मैं कैरियर गाइडेंस प्रोवाइड कराता हूं फ्री ऑफ कॉस्ट रील्स के थ्रू, प्लस जितने भी एग्जाम होते हैं, नोटिफिकेशंस होते हैं, उनकी रील्स बनाकर मैं वहां पर पोस्ट करता हूं।
अगर आप डिमोटिवेटेड रहते हैं, पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है, मोटिवेटेड रहना है लाइफ में, तो वहां पर हर रोज दो से तीन मैं स्टोरीज पोस्ट करता हूं, जिससे आप पूरे टाइम मोटिवेट रहेंगे पढ़ने के लिए, कुछ करने के लिए लाइफ में। ज़रूर चेकआउट करिएगा मेरी प्रोफाइल, अगर अच्छी लगती है तो ही आप फॉलो करिएगा, नहीं तो दुनिया भर के क्रिएटर्स अवेलेबल है, दुनिया भर का एंटरटेनमेंट अवेलेबल है, वहां पर उन चैनल्स को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, राइट। ये था आज का वीडियो, उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.